नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Northeast Live और मुद्दा की संघ के साथ स्टूडियो में मैं रंजीत। भारत में रोजाना कोरोना मरीजों की संख्या काफी तेजी से बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के अनुसार कोरोना के कुल चौहत्तर हजार दो सौ इक्यासी मरीज है, जिसमें से 2415 की मौत हो चुकी है। वहीं 22,000 से ज्यादा मरीज ठीक भी हो गए हैं। दुनिया की बात करें तो कोरोना वायरस के ने दुनिया भर में तैंतालीस लाख दस हजार चार सौ छत्तीस मरीज है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को आत्मनिर्भर भारत का आह्वान करते हुए लघु, मध्यम, मझोले उद्योग समेत सभी सेक्टर को राहत देने के लिए 20 लाख करोड़ रुपए के अभूतपूर्व आर्थिक पैकेज का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि यह देश की जीडीपी का करीब 10% हिस्सा है। वहीं कुछ ही देर पहले वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और खासकर एमएसएमई के बारे में उन्होंने जानकारी दी और चरणबद्ध तरीके से आगे जो ये आर्थिक पैकेज की घोषणा की गई है उसको किसके हिस्से में कितना जाएगा इस पर भी वो जानकारियां साझा करेंगी। लेकिन और, और एक बात है कि पूर्वोत्तर भारत में अन्य राज्यों से जो ट्रेन के माध्यम से लोग लौट रहे हैं, मणिपुर और त्रिपुरा में ट्रेनें पहुंच चुकी है, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन चर्चा की शुरुआत में जो आर्थिक पैकेज की घोषणा की गई है और लॉकडाउन का पचासवां दिन है, पचासवें दिन तक आते आते अभूतपूर्व आर्थिक पैकेज कहा जा रहा है और जमीनी हक, जमीनी हकीकत जो है हमारे सामने है। अब तक जो आर्थिक पैकेज की घोषणा की गई या जिस तरह जो भी योजनाएं घोषणा की गई जमीनी स्तर पर इसका किस तरह से क्रियान्वयन हो रहा है और 20 लाख करोड़ के पैकेज, हालांकि इसके, इसके उत्स के बारे में अभी तक बताया नहीं गया, मैं इस पर चर्चा करेंगे। और हमारे साथ चर्चा के लिए आज मौजूद है वरिष्ठ पत्रकार, वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ है प्रमोद तिवारी जी है, शुभानंद चंदा CPRO NFRAILWAY के हमारे साथ जुड़ चुके हैं, AVIJIT MAJUMDAR CONGRESS के प्रवक्ता हमारे साथ है, VIJAY GUPTA उपाध्यक्ष असम प्रदेश भाजपा के हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आप सबका कार्यक्रम में स्वागत है। और हमारे साथ बेंगलोर से एक स्पोर्ट्स पर्सन है, वो स्विमिंग के कोच है, मानस प्रतिम हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आप सबका फिर से मैं कार्यक्रम में स्वागत करता हूं और प्रमोद जी से मैं कार्यक्रम को शुरू करने का आग्रह करता हूं, क्योंकि आर्थिक पैकेज आप बेहतर समझते हैं।
प्रधानमंत्री ने कल 20 लाख करोड़ के आर्थिक पैकेज की घोषणा की थी और आज हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने और अनुराग ठाकुर बता रहे थे कि फेज वाइज क्रमबद्ध तरीके से वो बताएंगे कि कौन से सेक्टर को कितना कुछ दिया जा रहा है। आज जहां तक मैंने सुना उन्होंने MSME micro small and medium enterprises के लिए सरकारें क्या-क्या सहूलियत दे रही है सरकार, वो उन्होंने बताया। एक तो दायरा बड़ा किया जा रहा है और दूसरा कि जैसा कि सभी जानते हैं कि किसी भी उद्योग को चलने के लिए सबसे बड़ी आवश्यकता पूंजी की होती है। लॉकडाउन के दरमियान पूंजी का संकट खड़ा हो गया है, लिक्विडिटी नहीं है, तो सरकार ने बैंकों से कहा है कि छोटे उद्योगों को, मझोले उद्योगों को, क्षुद्र उद्योगों को इजी टर्म्स के ऊपर लोन उपलब्ध कराया जाए, उनका दायरा बढ़ाया जाए।
सुनने में ये योजनाएँ काफ़ी अच्छी लगती है, अगर इनका सही ढंग से क्रियान्वयन हो तो हमारा एमएसएमई उद्योग फिर से खड़ा हो जाएगा। न केवल खड़ा हो जाएगा, क्योंकि एक ध्यान रखने की बात यह भी है कि एमएसएमई ही वो सेक्टर है जो सबसे ज़्यादा रोजगार का सृजन करता है। सरकारें सुविधाएं दे रही है, जब सुविधाएं सरकार देती है तो एक आशंका भी जन्म लेती है, क्योंकि हमारा व्यवहारिक अनुभव ये रहा है कि 2007 में जैसे हमने देखा कि पूर्वोत्तर के राज्यों हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के लिए केंद्र सरकार एक नई उद्योग नीति लेकर आई थी। उस उद्योग नीति के तहत वहाँ, क्योंकि ये सारे के सारे पहाड़ी अंचल है, यहाँ उद्योग कम थे, तो सरकार ने उद्योगों के लिए ट्रांसपोर्ट सब्सिडी, कैपिटल सब्सिडी और तमाम तरह की सब्सिडियाँ देनी शुरू कर दी थी। न तो कोई रोजगार सृजन हुआ, न उद्योग लगे, एक आवारा पूंजी ने जन्म ले लिया, क्रॉनिक कैपिटल जिसे अंग्रेजी में कहते हैं, मैं समझता हूँ कि हिंदी शब्द उसके लिए बेहतर शब्द इससे बेहतर नहीं हो सकता। आवारा पूंजी ने जमा ले लिया, एक जन्म ले लिया, एक ऐसी जमात खड़ी हो गई सब्सिडी खोरों की जिन्हें न तो उद्योग लगाने से मतलब है, न उन्हें उद्योग चलाने से मतलब है, न कोई माल प्रोड्यूस करने से मतलब है, न कोई माल बेचने से मतलब है। कुछ चार्टर्ड अकाउंटेंट, कुछ उद्योगपति और सरकारी अफसरों ने मिलकर एक ऐसा जाल बूंजा कि सरकार का जितना फंड था वो कुछ चंद लोगों के पॉकेट में चला गया और उद्योग लगने के नाम पर, वेल्थ क्रिएट होने के नाम पर ठन ठन गोपाल हो गया। तो यहाँ आशंका ये भी है कि इस बार भी कई सरकारी सुविधाओं का लाभ ये जो सब्सिडी खोर लोग हैं, इन कोलैबोरेशन विथ भ्रष्ट जो ऑफिसरडम है और कुछ जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है जो इस तरह का काम करते हैं कि इस तरह की प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना के देते हैं कि बैंकें भी उन्हें डिनाई नहीं कर पाती, लोन्स उन्हें मिल जाते हैं। ऐसी फैक्ट्रीज के लिए लोन मिले हैं हजारों नजीरें नॉर्थ ईस्ट रीजन में है जिनकी जिन फैक्ट्रियों का कहीं कोई अस्तित्व तक नहीं है। तो यहाँ आशंका इस बात की भी है कि सरकार एमएसएमई को, जहाँ तक मेरी जानकारी है, 3 लाख करोड़ रुपये का एक बहुत बड़ा पैकेज देने जा रही है, बहुत बड़ी राशि है। इस राशि का अगर सही ढंग से उपयोग हो तो बात सही है। दूसरी बात, सरकार बार बार कह रही है आत्मनिर्भरता की, स्वावलंबी भारत बनाना है। स्वावलंबी भारत का नारा सुनने में बहुत अच्छा लगता है। वो प्रधानमंत्री मोदी ने कल एक बात और कही थी, वोकल फॉर लोकल। हमें लोकल प्रोडक्ट के लिए, लोकल प्रोड्यूस के लिए आग्रही होना पड़ेगा। एक तरफ तो हम लोकल प्रोड्यूस की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ रिटेल सेक्टर्स जैसे आम चीज़ों में सेंट परसेंट एफ भी हम दे रहे हैं, तो ये दोनों विरोधाभासी चीज़ें हैं। आज लोकल प्रोड्यूस की जब हम बात करते हैं, छोटे व्यापारियों की बात करते हैं, तो छोटे व्यापारी जो सामान बेचते हैं, जो रोजगार सृजन करते हैं, वही सामान उनसे कम दामों में ऑनलाइन पे उपलब्ध हो जाता है। तो या तो सरकार ये करे कि जो छोटे क्षुद्र व्यवसायी है उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया कराए। इसके लिए सरकार ये सरकारें ये कर सकती है कि जो ऑनलाइन बिक्री होगी उसके ऊपर कोरोना सेस या कुछ और टैक्स ज़्यादा बने। एक ही अगर मेरे सामने एक पानी की बोतल पड़ी है, पानी की बोतल अगर मैं ऑनलाइन लूँ तो इसके दाम अलग होने चाहिए और अगर मैं किसी रिटेलर से लूँ तो एक अलग होने चाहिए, क्योंकि ऑनलाइन में जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं वो इतनी जायंट कंपनियाँ कि कई देशों के टोटल जीडीपी से उनकी कैपिटल ज़्यादा है।
उन कंपनियों के सामने हमारे छोटे व्यवसायी टिक नहीं पाते हैं। तो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात है। देखिए, इकोनॉमी में एक बात मैं बताना चाहूँगा आपको, दो मिनट आपका और लूँगा, मैं, मुझे मालूम है कि और भी पैनलिस्ट उन्हें भी बोलना है। कोई भी एक इकोनॉमिक व्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था बहुत लंबे नहीं चल सकती। 1917 में कम्युनिस्ट क्रांति हुई, विश्व में दो व्यवस्थाएं चली, कम्युनिस्ट और कैपिटल व्यवस्था। 1990 आते आते कम्युनिज्म ध्वस्त हो गया, केवल एक कैपिटल व्यवस्था चली। 2000 आते आते अमेरिका जैसा देश भी कहने लग गया कि अमेरिका फर्स्ट। उनके राष्ट्रपति बराक ओबामा कहते थे कि अपने स्टूडेंट से कहते थे कि पढ़ लो नहीं तो भारतीय आ जाएंगे। उसके बाद कई देशों में राष्ट्रवादी सरकारें भी आई जो कि अपने हितों को प्रोटेक्ट कर रही थी। तो हमें भी इस कोविड महामारी के समय पर अपने उद्योगों को, अपने व्यापार को, अपने लोगों को रोजगार सृजन करने के लिए थोड़ी सी एक प्रोटेक्शनिज्म रिजिम जिसको बोलते हैं, एक संरक्षणवादी व्यवस्था को जन्म देना होगा। बाहर की कंपनियों को यहाँ आकर अपने माल को खुले तरीके से बेचने की जो सुविधाएं जो अभी तक जो ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के साथ में हमारी जो सुक्ति थी हम दे रहे थे, उन सुविधाओं को हमें कम करना होगा। तभी हम लोकल प्रोड्यूस को, हमारे कुटीर उद्योगों को, हमारे छोटे उद्योगों को, हमारे मझोले उद्योगों को न केवल खड़ा कर सकते हैं बल्कि देश को स्वावलंबी बनाने की दिशा में भी आगे हम ले जा सकते हैं।
जी हाँ, बिल्कुल। AVIJIT MAJUMDAR, प्रधानमंत्री के घोषणा को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, घोषणा अगर घोषणा ही हो जाएगा, कागज कलम पे लिखा रहेगा, तब तो ऐसा घोषणा का कोई फायदा नहीं मिलेगा आम आदमी का। इसलिए बोलना पड़ रहा है, आपको मालूम है कि इसका पहले प्रधानमंत्री का एक घोषणा था जे बैंक से छोटे उद्योग बैंक में जाके अगर एक करोड़ रुपया मांगेगा उनको हाथों हाथ देना पड़ेगा, कोई कोलेटरल सिक्योरिटी नहीं है, गवर्नमेंट उसका सिक्योरिटी लेगा। आप कोई भी उद्योग, छोटा उद्योगपति को जाके बोलिए तो कितना आदमी को मिला, बैंक में जाता है बोले वो तो घोषणा है, हम लोग नहीं देखा, कोई बैंक रिस्क नहीं लेगा, कोई दिया ही नहीं। मतलब जो एक करोड़ का इंस्टेंट लोन बोला है वो टेन परसेंट छोड़िए पाँच परसेंट आदमी को नहीं मिला। अभी जो घोषणा किया है जो तीन लाख करोड़ रुपया छोटे उद्योग के लिए डिक्लेयर किया, ये चाहिए। अभी कोरोना में छोटा उद्योग अगर नहीं बचेगा तो आदमी का पास डिमांड नहीं आएगा। आदमी, कोई भी आदमी का जो छोटा उद्योग से जब रोजगार पैदा होगा, छोटा छोटा LABOUR लोग का हाथों में जब तक पैसा नहीं आएगा, जो उद्योग छोटा उद्योगपति है वो लोग का जो जुड़ा हुआ जो संस्था है वो लोग का पास जब तक पैसा नहीं आएगा तो परचेस करने किसका पास जाएगा। जब कोई आदमी परचेस के लिए जाएगा, उसके पास अगर पैसा नहीं है तो परचेस करने नहीं जाएगा, तो डिमांड अगर नहीं आएगा तो इकोनॉमी नीचे चला जाएगा।
लेकिन सरकार तो एक प्रयास शुरू कर चुकी है और वोकल फॉर लोकल जो कहा जा रहा है कि हमें अपना ब्रांड ब्रांड को एस्टेब्लिश करना है।
सर देखिए, local for local for vocal,
और आज निर्मला सीतारमन के प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बात तो सामने आई कि पीपीई किट और मास्क को लेकर वो बहुत गर्वित है कि देश में हर दिन दो लाख से अधिक मास्क का मास्क बनाए जा रहे हैं, पीपीई किट बनाए जा रहे हैं और कुछ दिनों में शायद हम एक्सपोर्ट करने की स्थिति में भी आ जाएंगे।
देखिए ये तो थोड़ा बोलना दीजिए।
आप विजय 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 जी, मैं आपके पास आऊँगा। प्रधानमंत्री के आर्थिक पैकेज की घोषणा और निर्मला सीतारमन का जो पहला प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो आगे भी करती रहेगी, क्योंकि 20 लाख के आर्थिक पैकेज जो है उसमें पहले के भी कुछ स्कीम शामिल है। ऐसा नहीं है कि 20 लाख करोड़ रुपए का जो की जो घोषणा की गई है वो कल पहली बार की गई, इसमें भी पहले की योजनाओं को भी शामिल किया गया है। कुल मिला के बीस बीस लाख करोड़ है। प्रधानमंत्री के आर्थिक पैकेज की घोषणा और निर्मला सीतारमन के प्रेस कॉन्फ्रेंस को आप कैसे देख रहे हैं, आपकी पहली प्रतिक्रिया क्या है?
देखिए, ऐसा है कि माननीय प्रधानमंत्री ने जो कल बात कही थी उसको शायद आप अगर ध्यान से देखें और ध्यान से सुने तो ये एक रोड मैप था, क्योंकि हम आलोचना के वातावरण में निश्चित रूप से जब घिर जाते हैं तो हमारी क्या होती है ना कि बुद्धि और आंख दोनों बंद हो जाता है। तो हमें खोल करके देखना पड़ेगा कि उन्हें बड़े स्पष्ट शब्दों में कहा था कि जो प्रॉब्लम हमारे देश में है, जो आर्थिक समस्याएं हैं, उन सारे चीज़ों को नज़र रखते हुए उन्हें चार बातें कही थी कि लैंड, माने there is a need of the land reforms की बात उन्होंने की, LABOUR रिफॉर्म्स की बात की, लिक्विडिटी जो एक प्रॉब्लम है इसमें कहीं हमारे मित्र भी कह रहे हैं लिक्विडिटी की बात, और ला, और इसके अलावा चार चीज़ों के अलावा उन्होंने पांच जो पिलर बताए थे उस पर अगर आप ध्यान देंगे तो पहले उन्होंने इकोनॉमी की जिसकी हम बात कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए दूसरा है, तीसरी सिस्टम की जो बात की, कहीं न कहीं ये सारी चीज़ें जो हम अनाउंस कर रहे हैं, जैसा कि प्रमोद तिवारी जी ने कहा कि भाई ये एफडीआई और दूसरा ये एमएसएमई दोनों आपस में विरोधाभास है। देखिए एफडीआई जरूरी इसलिए है कि बड़े-बड़े जो उद्योग आएंगे, अब जिसका जो है टर्नओवर ही 200 करोड़, 300 करोड़, 400 करोड़, 500 करोड़ होगा, वो एफडीआई से ही होगा। लेकिन जो छोटे उद्योग हैं, आज आप 3 लाख करोड़ रुपया देंगे तो किसको देंगे? एमएसएमई को देंगे। तो एमएसएमई क्या करता है? एंसिलरी यूनिट्स जो उनको सहायक हो सके उसके लिए ये काम करता है। इसलिए दोनों का आपस में एक रिलेशंस है। अगर एफडीआई आएगी तो फिर उस एफडीआई के पीछे में ही हमारे एमएसएमई को अगर हम बढ़ावा देंगे तो वो एफडीआई के लिए सपोर्ट लाइन बनता है। चौथी बात उन्होंने LABOUR की कही थी और पांचवा डेमोक्रेसी और लैंड की बात कही थी। तो ये पांच पिलर जो उन्होंने बताया है उस पिलर को हम जो है आत्मनिर्भर बन करके, अब हमें आत्मनिर्भर बनना पड़ेगा। हम अपने देश में प्रोडक्शंस करेंगे और मेक इन इंडिया का जो एक स्कीम था उस स्कीम को हम कैसे और आगे बढ़ा पाएंगे निश्चित रूप से, क्योंकि ये कोरोना जो है ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, आज जो चाइना से जो भी कंपनियाँ भागेंगी, स्वाभाविक रूप से हम अपने तरफ उनको अट्रैक्ट करके और यहाँ पे अगर हम प्रोडक्शंस करें और यहाँ पे उद्योग लगें और छोटे उद्योग बड़े उद्योग सब मिलकर के एक सिस्टम करें तो निश्चित रूप से हम सोचते हैं कि अच्छा होगा। और कल उन्होंने सिर्फ एमएसएमई की बात नहीं की, उन्होंने माइग्रेंट LABOUR की बात की, फार्मर्स की बात की, मजदूरों का विशेष जो है अभी आने वाला है पैकेज, जैसा कि ईपीएफ में आपने देखा ही कि कितना बड़ा रिलीफ उन्होंने किया कि 12% का जो हिस्सा अब वो एम्प्लॉयर को नहीं देना पड़ेगा, करीब करीब 25 करोड़ रुपया जो है ईपीएफ एक छोटी सी चीज़ में उन्होंने की है। इक्विटी बढ़ाई जाएगी, एनएफबीएफसी जो आज बैंकों का प्रॉब्लम था तो 15 स्कीम लेकर के सीतारमन जी आज आई हैं, उसमें सिर्फ एनबीएफसी, एमएसएमई और एमएफआई जो माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस है, जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल ये हैं, कॉरपोरेशंस हैं, इन सारों को मिलाकर के 15 स्कीम जो अनाउंस किए गए हैं, निश्चित रूप से इसका फायदा मिलेगा, ये हमारा मानना है।
एक एक प्रश्न मैं इनसे करना चाहूँगा।
जी हाँ, जी बिल्कुल।
आपने एक तो मैं क्लियर करना चाहूँगा आपको कि मैंने ये कभी नहीं कहा कि एफडीआई जो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो बड़े इंडस्ट्रीज़ में नहीं आना चाहिए। मैंने कहा रिटेल में नहीं आना चाहिए, पहली बात है। मतलब मेरा कहने का मतलब है कि हमें एफडीआई से आलू चिप्स नहीं चाहिए, अगर वो कंप्यूटर चिप्स दें तो बेहतर है। आ, दूसरी बात, आप बोल रहे थे कि जो चाइना से जो इंडस्ट्रीज़ भागेगी हम चाहेंगे कि वो भारत में आए, तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि भारत सरकार के अथक प्रयासों के बावजूद अधिकतर चाइना से जो चाइना छोड़ रही है जो यूनिट्स, वो वियतनाम और दूसरे देशों में जा रही है, हमारे यहाँ नहीं आ रही है। उसके कारणों की भी मीमांसा हमें करनी होगी। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस तो हमने बना दिया, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बनाने से क्या हुआ कि इंडस्ट्री लगाना सहज हो गया, पर लगाकर उसे चलाना आज भी उतना ही दुश्वारी भरा है। हमने जीएसटी रिजीम हम लेकर आए इसलिए कि टैक्स सिस्टम हमारा ओपन हो जाएगा, सिंपल हो जाएगा, किंतु टैक्स का कंप्लायंस कितने बढ़ गए हैं आप स्वयं एक व्यवसायी आप जान सकते हैं। तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि कोई भी कंपनी अभी तक कोई भी बड़ा इन्वेस्टमेंट कोरोना के परिप्रेक्ष्य में भारत में नहीं आया है, काफ़ी वियतनाम में गया है, दक्षिण अमेरिकी देशों में जा रहा है, ब्राज़ील में जा रहा है, पर हमारे यहाँ कोई नहीं आ रहा है।
नहीं प्रमोद जी, मैं आपकी बात से सहमत नहीं, इसलिए कि जहाँ तक कंबोडिया का सवाल है, वियतनाम का सवाल है, ये आज कोविड के पहले ही बहुत से उद्योग हमने देखा है कि बांग्लादेश में लगे, वियतनाम में लगे, कंबोडिया में लगे गए हैं लोग। और हम हम जब अट्रैक्ट करें तो अभी तो क्या है कि it's too early to say anythings, क्योंकि अभी जो है जो है अभी शुरू होगा ये प्रोसेस, अब शुरू होने वाला है। तो निश्चित रूप से आप देखेंगे कि ASSAM सरकार भी काम कर रही है, भारत सरकार भी इसमें काम कर रही है, और इसीलिए हम जो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने के लिए कुछ टैक्स कंसेशन की बात सोच रहे हैं। तो स्वाभाविक रूप से अगर हम कुछ देंगे तो लोग आएंगे, और ये बहुत जल्दी जल्दबाजी होगा ये कहना कि नहीं हुआ, क्योंकि अब हुआ ही कितना एक दो महीना के अंदर, और अब हम सोच रहे हैं कि भाई कैसे उनको को लेके लाया जाए। तो निश्चित रूप से
एज ऑन डेट जो जो स्थिति है वो मैं आपको बता रहा हूँ।
अच्छा गुप्ता जी, जो चाइनीज प्रोडक्ट है उसको को बैन करेगा? आपका सरकार आने का बाद इंडिया का तो 80 परसेंट ही चाइनीज प्रोडक्ट आ गया।
नहीं नहीं देख देखिए, देखिए अभिजीत जी, अभिजीत जी इस इस ये यो
हर चीज में चाइनीज, छोटा लाइट से चाइनीज, सोलर लाइट से चाइनीज, हर चीज में। इवन इवन पावर सेक्टर का एआई से जीआईएस किया, ASSAM में दो जीआईएस हुआ, उसमें एक चाइनीज। तो ये चाइनीज को क्या बंद करेगा? या आपका सरकार का क्या नीति है?
देखिए, सरकार की नीति बड़ी, सरकार की नीति बहुत स्पष्ट है।
चाइनीज बंद होगा तब इंडियन प्रोडक्ट डेवलप होगा।
उसकी बहुत स्पष्ट नीति है कि ये चाइना बोल करके नहीं, आज चाइना में बहुत से जो है ना बिग कॉर्पोरेट हाउस और मल्टीनेशनल कंपनियां वहाँ पे अपने उद्योग लगाई हैं। स्वाभाविक रूप से हमारा यह विषय है कि वहाँ जो कंपनियां किसी भी कारण से चाइना छोड़ रही हैं तो वो हमारे यहाँ आवें, हमारे यहाँ उद्योग लगाएं और मेक इन इंडिया का जो हमारा स्वप्न है उसको हम आगे बढ़ाएं। ये एक विषय था।
अब जी हाँ, और उसके लिए उसके लिए सबसे बड़ी जो ज़रूरत होगी,
इसीलिए लोकल लोकल वर्सेस
वो तो हम लोग चाहिए ही,
जी हाँ बिल्कुल, इसके लिए
ग्लोबल।
वो हम लोग भी सपोर्ट
इसके लिए
हम भी चाहते हैं कि हो, ये केवल एक नारा, पॉलिटिकल नारा बन के न रह जाए,
कर रहे हैं ये। हाँ नहीं,
जी हाँ हकीकत, और ये
ऐसा वास्तव में हो, धरातल पे हो।
लेकिन चाइनीज प्रोडक्ट को बंद करेगा क्या, ये बात बोलिए।
इस पर प्रधानमंत्री ने यह भी कहा था कि हमें कोरोना के साथ जीने जीना सीखना होगा, मतलब एक प्रकार से कोरोना के साथ सहवास करना होगा और एम एस एम ई में LABOUR की ज़रूरत पड़ेगी, बड़े इंडस्ट्रीज आएंगे वहाँ भी LABOUR की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन अभी जो राज्यों से लेबरों का पलायन जारी है, ये एक बड़ी समस्या एम एस एम ई की जो स्कीम घोषणा की गई है उसको क्रियान्वयन में बड़ी समस्या आने वाली है, क्योंकि LABOUR इतने डरे हुए हैं, बहुत से जगहों से खबरें आ रही है, वो कह रहे हैं कि हम वापस लौट के नहीं जाने वाले हैं। हमारे साथ Subhanand Chandra C P R O N F railway के जुड़े हुए हैं। आ, आ, आप, आप पूरे आपका रेलवे विभाग भी पहले से क्वारंटीन सेंटर रेलवे के डब्बों को काफ़ी बनाया गया है, लेकिन आज मैं उस पर नहीं पूछूंगा, आपसे ये जानना चाहेंगे कि आज पूर्वोत्तर में कितनी ट्रेनें आई और कितने लोग आए हैं अब तक?
जी देखिए, LOCKDOWN होने के वजह से जगह जगह जो लोग फंस गए थे, वापस नहीं आ पा रहे थे, बहुत परेशान थे। दिन रात हमें फ़ोन आते थे कि कब ट्रेन चलेगी या कब हम वापस आ पाएंगे। इसको देखते हुए एक मई से श्रमिक दिवस के दिन से हम लोगों ने श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाना शुरू किया था और आज के दिन में हम लोग इंडियन रेलवे में साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा श्रमिक स्पेशल ट्रेन चला चुके हैं। हमारे नॉर्थ ईस्ट में आज के दिन तक NFRAILWAY की बात कर रहा हूँ मैं, NFRAILWAY की जुरिस्डिक्शन में आज के दिन तक अड़तीस श्रमिक स्पेशल ट्रेन आ चुकी है। ज़्यादातर बिहार के हैं, हमारे कटिहार डिवीज़न के हैं। नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स की बात करें तो हमारे यहाँ अगरतला में एक ट्रेन आज पहुँची है श्रमिक स्पेशल, बेंगलोर से श्रमिकों को लेके। एक ट्रेन जिरीबाम में पहुँची है जहाँ पे कि मणिपुर के लोग हैं, वो मद्रास से आए हैं। एक ट्रेन अभी घोषणा हुआ है ASSAM के लिए जो मद्रास से आज चलेगी और चल के पंद्रह तारीख को ASSAM में पहुंचने वाली है। और न्यू जलपाईगुड़ी जो कि नॉर्थ बंगाल में आता है, वहाँ के लिए एक ट्रेन मद्रास बेंगलोर से आई है जो कल न्यू जलपाईगुड़ी में पहुंचेगी। तो हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि
एक ट्रेन दिल्ली से भी कल पहुंच रही है डिब्रूगढ़।
नहीं, ये जो LABOUR लोग आ रहा है इसका ये लोग क्या खुद का टिकट खुद बना रहा है ना?
ये श्रमिक स्पेशल ट्रेन है। नहीं, ये मैं साफ कर देना, ये मैं साफ कर देना चाहूँगा, ये स्पष्ट करना चाहूँगा कि दो तरीके के ट्रेन अभी चल रहे हैं।
ये इसका पैसा कौन दे रहा है?
जो एक तारीख से हम लोगों ने चलाया है वो श्रमिक स्पेशल ट्रेन है, उसमें माइग्रेंट लेबर्स और जो फंसे हुए लोग थे उनके लिए चलाया गया था।
उनका पैसा कौन दिया?
ये रिक्वेस्ट स्टेट गवर्नमेंट के तरफ से आता है तभी ये ट्रेन चलते हैं। एक प्रकार से आप, मैं आ रहा हूँ आपकी बातों में, मैं मैं बता रहा हूँ, ये एक प्रकार से जो है चार्टर्ड ट्रेन बता सकते हैं स्टेट गवर्नमेंट का, और ये पेमेंट जो है ओरिजिनेटिंग स्टेट रेलवे को पेमेंट करता है।
नहीं नहीं, हम पेमेंट तो बात बोल रहा है, कौन दिया?
अब ओरिजिनेटिंग स्टेट के ऊपर है कि वो खुद अपने फंड से पेमेंट करे कि जो डेस्टिनेशन स्टेट है उनसे लेके पेमेंट करे, ये उनके ऊपर है।
अभी तो आया पेमेंट कौन किया वो बात आपसे पूछ रहा है।
ओरिजिनेटिंग स्टेट, मैं वही आपको बता रहा हूँ, जो
वो पे, ये पेमेंट किया स्टेट
उनको उनको बोलने दीजिए, वो
ओरिजिन, मुझे
गवर्नमेंट किया,
बोल रहे हैं, उनको
मुझे बोलने
हम वही वही
बोलने दीजिए।
दीजिए,
चीज पूछ रहा है।
जी
मुझे बोलने दीजिए।
ये काफ़ी अच्छी जानकारियाँ दे रहे हैं, बोलने दीजिए।
जो हाँ, जो as of as on date नियम है, हम लोग ट्रेन तभी प्रोवाइड करते हैं जब ओरिजिनेटिंग स्टेट, जहाँ से ट्रेन ओरिजिनेट हो रहा है, वो हमें पेमेंट करती है। तो ओरिजिनेटिंग स्टेट जो है वो रेलवे को पेमेंट करता है, टिकट का पैसा या खाने का पैसा श्रमिक से नहीं लिया जाता, किसी भी आदमी से टिकट का पैसा या खाने का पैसा नहीं लिया जा रहा है। हम लोग जो है स्टेट गवर्नमेंट से पैसा ले रहे हैं, स्टेट गवर्नमेंट अपने फंड से या डेस्टिनेशन स्टेट के फंड से जैसे भी हो लेके हमें पेमेंट कर रही है। अच्छा, ये एक हुआ श्रमिक स्पेशल की बात।
जी हाँ
दूसरा एक जो है कल से यानी कि 12 मई से हम लोगों ने रेगुलर पैसेंजर सर्विसेज जो पहले चलते थे उसको फिर धीरे धीरे शुरू करना चाह रहे हैं। उसके लिए 15 पेयर ट्रेन्स जो है घोषणा हुआ है अभी फर्स्ट फेज़ में, उसमें से कुछ ट्रेनें कल शुरू हुई है। N F north eastern region के लिए दो सर्विसेज है, एक न्यू दिल्ली से डिब्रूगढ़ तक का है जो डेली सर्विस रहेगा। ये कल दिल्ली से ट्रेन चली थी, वो आज रात को सवा आठ बजे GUWAHATI पहुंचेगी और कल सुबह सात बजे डिब्रूगढ़ अपना जो डेस्टिनेशन है वहाँ तक पहुँचेगा। और दूसरा जो सर्विस है न्यू दिल्ली टू अगरतला, वो 18 तारीख को, यानी वो वीकली सर्विस है, मंडे को 18 तारीख को दिल्ली से वो चलेगी और वापस 20 तारीख को ये अगरतला पहुंच के 20 तारीख को वापस अगरतला से रिटर्न जर्नी होगा। और ये डिब्रूगढ़ वाला डेली सर्विस है, ये कल पहुंचेगा वहाँ पे डिब्रूगढ़ में और कल फिर वापस डिब्रूगढ़ से न्यू दिल्ली के लिए ये चलेगा। इसमें दोनों में फ़र्क ये है, श्रमिक स्पेशल ट्रेन का फेयर जो है वो स्टेट गवर्नमेंट बियर कर रही है और जो स्पेशल पैसेंजर ट्रेन हमने शुरू किया है कल से, उसमें हम लोग टिकट सेल कर रहे हैं। इसमें कोई भी जर्नी कर सकता है, नॉट नेसेसरी कि स्टेट गवर्नमेंट के एनलिस्टेड लोग ही हो।
कितना रुपया बिहार किया अभी तक स्टेट गवर्नमेंट?
श्रमिक स्टेट गवर्नमेंट देखिए अलग अलग स्टेट से चल रहा है, वो डिटेल
नहीं, टोटल कितना बिहार किया ASSAM गवर्नमेंट कितना बिहार किया?
ASSAM गवर्नमेंट का देखिए अभी ओरिजिनेटिंग कोई ट्रेन नहीं है ASSAM से, अभी तक कोई ओरिजिनेटिंग स्टेट नहीं, ट्रेन नहीं हुआ।
तो ये बा, ये बात बोलिए, माने ASSAM के लिए माइग्रेंट LABOUR के लिए कोई ट्रेन आया नहीं।
देखिए ASSAM के लिए एक ही ट्रेन अभी मतलब अनाउंस हुआ है जो आज मद्रास से चल के पंद्रह तारीख को
आज का बात नहीं, आप श्रमिक स्पेशल का बात जो बोल रहा है, हम आपसे पूछ रहे हैं जो ASSAM का माइग्रेंट LABOUR के लिए कितना श्रमिक स्पेशल ट्रेन आया और उसका फेयर ASSAM गवर्नमेंट दिया क्या?
यस वही मैं बता रहा हूँ।
आप ASSAM स्टेट का बात बोलिए।
श्रमिक श्रमिक स्पेशल ट्रेन ASSAM के लिए पहला आज मद्रास से चलने वाला है, आज से पहले ASSAM के लिए नहीं आया।
हम्म मतलब आज का पहले नहीं आया, ये बात ये बात ASSAM का
बिल्कुल बिल्कुल, मैं वो बता रहा हूँ।
जी हाँ, और ये ASSAM सरकार जहाँ तक
आदमी को जानना चाहिए। अच्छा
हाँ, ये
जहाँ तक डिब्रूगढ़ में कल एक ट्रेन जो पहुँचने वाली है नई दिल्ली से चलकर, जी हाँ, मैं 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 आपसे बात करूंगा।
जी, उसके बारे में मैं बता रहा था जी।
डिब्रूगढ़ में हमारे अपर ASSAM के ब्यूरो चीफ है, बानीपुर रेलवे स्टेशन में इस वक्त है, वहाँ सिक्योरिटी की विशेष व्यवस्था की जा रही है। रिपुंजय, किस तरह की व्यवस्था है और कल वहाँ पे कितने लोग उतर रहे हैं और स्क्रीनिंग की क्या व्यवस्था की जा रही है, सुरक्षा की क्या व्यवस्था है?
जी हाँ रंजीत, आप देख सकते हैं कि किस तरीके की यहाँ में व्यापक आयोजन किया जा रहा है। कल जो ये स्पेशल जो राजधानी एक्सप्रेस डिब्रूगढ़ को आ रहा है, हमें जो बताया गया है अभी तक रेलवे अधिकारियों के सूत्र से कि ये ट्रेन लगभग सात बजे के आसपास यहाँ पहुँचने वाला है डिब्रूगढ़। रंजीत, हमें जो सूचना प्राप्त हुआ है,
जी आप बोलते रहिए, हम सुन रहे हैं,
हेलो,
अच्छा, उनको एक बात पूछ पाएगा, रे, रेलवे का किट, रेलवे स्टाफ
बोलिए।
हाँ रंजीत, मैं कह रहा था कि हमें जो अब तक सूचना प्राप्त हुई है उसमें ये बताया गया है कि डिब्रूगढ़ में, क्योंकि ये लास्ट डेस्टिनेशन है रंजीत, डिब्रूगढ़ में तकरीबन 800 के आसपास यात्री यहाँ पे उतरेंगे।
का किट है क्या? सब पहन के कर रहे।
उसके लिए हर एक व्यक्ति का स्क्रीनिंग या कोविड टेस्टिंग ये सब किया जाएगा। उसके लिए डिब्रूगढ़ जिला प्रशासन और यहाँ के जो स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी है उनके द्वारा एक व्यापक आयोजन किया जा रहा है। हम इस वक्त Dibrugarh new Dibrugarh railway station के प्लेटफॉर्म पे मौजूद है। आप देख सकते हैं कि यहाँ से किस तरीके से हर एक यात्री के लिए बैठने की प्रबंध, पीने के पानी का प्रबंध किया गया है और यहाँ ताकि ये सोशल डिस्टेंस मेंटेन कर सके उसके लिए उनको खास तरीके का मार्किंग भी दिया गया है, जैसे कि जहां वो खड़े होंगे, क्योंकि ट्रेन से उतरने के बाद उनको एक क्यू में चलना पड़ेगा डिसिप्लिन तरीके से, ताकि उनकी प्रॉपर स्क्रीनिंग हो। उसके लिए एक एक मार्किंग लगाया गया है ताकि वो एक दूसरे से जो सोशल डिस्टेंस है वो बनाए रखे। और बाकी जो बैठने की सुविधा अभी से रंजीत आप देख सकते हैं कि किस तरीके से किया जा रहा है। और यहाँ सुरक्षा के जो मामले हैं रंजीत, उसमें बहुत ही कड़ा स्टेप लिया जा रहा है। अभी भी यहाँ में डिब्रूगढ़ के एसपी और जो इतने आला अधिकारी सभी यहाँ में मौजूद है, ड्रिल करवा रहे हैं बार बार सुरक्षा कर्मियों के द्वारा और यहाँ के जो रेलवे के अथॉरिटीज है उनके द्वारा भी बार बार स्थिति का जायजा लिया जा रहा है, मुआयना किया जा रहा है कि किस तरीके जाकि कोई भी चूक ना हो, उसको ध्यान में रखते हुए कि ये पूरा मामला जो है पूरा गंभीरता से सभी लोग ले रहे हैं।
जी हाँ, रेलवे रेलवे प्रशासन ने अपनी अपनी तरफ से तो काफ़ी व्यवस्थाएं की है, आ, लेकिन जैसे ही वह रेल से उतरेंगे, लोग उतरेंगे, उन्हें वहाँ के स्थानीय प्रशासन अपने अपने कब्जे में लेगी।
रंजीत।
कब्जा इसलिए कह रहा हूँ कि सुरक्षा व्यवस्था को देखकर ये वर्ड कहना पड़ रहा है। लंबी जर्नी के बाद लोग शायद, बहुत से लोग ऐसे भी हो वहाँ पर रुकना नहीं चाहेंगे, ऐसी घटनाएं हो चुकी है। तो प्रशासन की तैयारी कैसी है और क्या रेलवे स्टेशन के आसपास क्वारंटीन सेंटर बनाए गए हैं?
जी हाँ रंजीत, यहाँ भी डिब्रूगढ़ में कई सारे क्वारंटाइन सेंटर्स बनाए गए हैं सरकारी तरफ से भी, और यहाँ भी GUWAHATI में जिस तरीके से प्रबंध किया गया है कि पेड जो क्वारंटाइन सेंटर उनका भी प्रबंध रखा गया है। कुछ एक होटल और प्राइवेट गेस्ट हाउसेस को तैयार करके रखा गया है कि कोई अगर चाहे तो उसमें भी अगर उनको ज़रूरत पड़े नेसेसरी क्वारंटाइन में जाने के लिए उसको कर सकते हैं। और लेकिन बात जो पहले बात आपने जो पूछा था कि लंबे जर्नी के बाद लोग यहाँ में आएंगे, लेकिन उसके लिए भी रंजीत बहुत ही कड़ा कदम लगाया गया है प्रशासन द्वारा। पहला तो स्टेप नंबर वन है, पूरा जो डिब्रूगढ़ बानीपुर स्टेशन है इसको चारों तरफ दो हंड्रेड, 200 मीटर की रेडियस में 144 लगा दिया गया है ताकि यहाँ में कोई भी अननेसेसरी व्हीकल और अननेसेसरी व्यक्तियों का प्रवेश ना किया जाए। सेकेंडरी थिंग है जो किसी भी व्यक्ति को यहाँ में प्राइवेट अपना व्हीकल लेके आने की अनुमति नहीं है। तीसरी बात है जो, जो व्यक्ति यहाँ से ज़्यादातर व्यक्ति यहाँ से अरुणाचल के लिए जाएंगे तो उसके लिए बसेस का प्रबंध और बसों में एस्कॉर्ट्स का प्रबंध। यहाँ में अभी हमने सुना कि सीनियर ऑफिशियल्स पुलिस के जो उनके जूनियर ऑफिशियल्स को ब्रीफिंग दे रहे थे उसमें कह रहे थे कि जो बसेस को एस्कॉर्ट देना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि ये बसेस जब अपने अपने इलाके में जाएंगे, हालांकि लोग पूरा कोविड फ्री होंगे, कोविड मुक्त होंगे, उसके बाद ही इनको यहाँ से जाना दिया जाएगा। लेकिन वहाँ ऐसी घटनाएं हो चुकी है, हम देख रहे हैं कि लोग इनका प्रवेश में कुछ लोग बाधा डाल सकते हैं, कोई आपत्तिजनक परिस्थिति का उत्पन्न हो सकता है। इसको ध्यान में रखते हुए पुलिस ने खास तरीके के एस्कॉर्ट व्हीकल प्रोवाइड करने की भी व्यवस्था की है। हर एक बस के साथ एस्कॉर्ट व्हीकल जाएगा और ये सुनिश्चित किया जा रहा है रंजित की ये जो यात्री है दिल्ली से डिब्रूगढ़।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। आ, आप आप जैसे बता रहे हैं, अगर सब कुछ सही रहा तो जो, जो लोग लौट रहे हैं वो, वो उनकी स्क्रीनिंग के बाद उन्हें होम क्वारंटीन किया जाएगा और उनके स्टेट में आप जैसा बता रहे हैं अरुणाचल के काफ़ी लोग हैं, तो ASSAM सरकार के लिए भी और अरुणाचल प्रदेश सरकार के लिए भी एक चुनौती है, लेकिन कल सुबह ये स्पष्ट हो जाएगा। हमारे साथ बेंगलोर से मानस प्रतिम दास जुड़े हुए हैं, हम उनके पास भी जाएंगे। काफ़ी दिनों से वहाँ पे फंसे हुए हैं। ASSAM के एक युवा एथलीट है, वो स्विमिंग के कोच भी है, तो उनके साथ भी जुड़ेंगे, लेकिन फिलहाल रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद मुद्दा में आपका स्वागत है। कोरोना से हम जंग लड़ रहे हैं और इस जंग में जंग की लड़ाई को आगे जंग को आगे बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री ने बड़े आर्थिक पैकेज की घोषणा की है और उसको उसका क्रियान्वयन ज़मीन ज़मीन पर कैसे होता है, क्या आखिरी व्यक्ति तक उसका लाभ मिलता है या नहीं, इसके लिए तो हमें इंतज़ार करना पड़ेगा। लेकिन अभी तक जो हमने देखा है आर्थिक जो भी पैकेज या जो भी योजनाएं घोष योजना की घोषणा की गई उसके क्रियान्वयन में कहीं ना कहीं कमी रह गई है, ये सब मान रहे हैं। इस पर चर्चा करेंगे, लेकिन हमारे साथ इस वक्त बेंगलोर से मानस प्रतिम दास जुड़े हुए हैं। मानस, आपका कार्यक्रम में स्वागत है। आपको काफ़ी देर मैंने इंतज़ार करवाया और वैसे भी LOCKDOWN में है तो शायद आपके पास दूसरा काम भी नहीं होगा, लेकिन दर्शकों को बताएं कि आप करते क्या है वहाँ?
मैं यहाँ पे स्विमिंग कोच हूँ।
जी, आप स्विमिंग कोच है, लेकिन अभी तो स्विमिंग पूल बंद होंगे, तो किस तरह दिन कट रहा है आपका?
हाँ, दिन तो पूरा बोरिंग ही है, कुछ तो काम नहीं है।
जी।
फिर भी घर जाने के लिए सोच रहा हूँ, घर जाने के लिए मौका नहीं मिल रहा है, टिकट नहीं मिल रहा।
अभी तो अभी अभी 9 तारीख से डोमेस्टिक फ़्लाइट भी शुरू हो रही है, तो शायद आप फिर घर को भी आ पाएंगे। लेकिन आपके साथ कितने ऐसे लोग हैं स्पोर्ट्स से जो जिनका दिनचर्या सुबह 5 बजे से 4 बजे से शुरू हो जाता है, लेकिन अभी फ़िलहाल ठप है, तो कितने लोग हैं आपके साथ स्पोर्ट्स से जुड़े हुए और क्या आप लोग अपने मन को शांत रखने के लिए क्या करते हैं वहाँ पे?
फिलहाल तो हम लोग छः जन हैं यहाँ पे और कोचेस हम लोग चार है, दो वेस्ट बंगाल के हैं, एक झारखंड से और मैं एक। दिन भर के लिए तो कुछ भी नहीं है, बस हम लोग कुछ अपना एक्सरसाइज करते हैं, वर्कआउट्स करते हैं बाहर।
मानस, वहाँ से ट्रेन सेवा भी शुरू हो रही है और मैं जैसा बता रहा हूँ 9 तारीख से फ़्लाइट भी शुरू हो जाएगी।
तो
शायद GUWAHATI के लिए डायरेक्ट ना मिले, उसके लिए भी इंतज़ार करना पड़ेगा। तो वहाँ पे आपके आसपास का माहौल कैसा है, क्योंकि हम बेंगलोर से इतने दिनों तक जुड़ नहीं पाए थे, LOCKDOWN चल रहा है और कैसा कैसे लोग जीवन बिता रहे हैं वहाँ पे?
आसपास का तो इतना शोर शराबा नहीं है, तो पूरा शांत है क्योंकि अभी LOCKDOWN अभी चल रहा है यहाँ पे, तो जनरली सिंपल सा चल रहा है यहाँ।
जी, आप हमारे साथ बने रहिए, हम आपसे आगे भी सवाल करेंगे। प्रमोद जी, ये एमएसएमई को लेकर घोषणाएं तो बहुत हो गई, आपने पहले भी कहा, और और भी एमएसएमई हमारा बैकबोन है कहें तो, किसानों को भी इसमें, किसान और कृषि उत्पादों को जोड़ के भी सर्विस और प्रोडक्ट सेक्टर को बढ़ावा देने की बात कही जा रही है। एक पैकेज की तो बड़ी घोषणा हो गई है, पूर्वोत्तर तक पहुंचते पहुंचते या हकीकत में इसका लाभ मिलते मिलते कितना समय लग जाएगा?
ये तो सरकार की नीतियों के ऊपर निर्भर करता है कि किसी भी योजना का लाभ लाभार्थियों तक कितनी जल्दी और किस तरह से पहुँचे। जब लॉकडाउन शुरू हुआ था तो भी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी आई थी टीवी पर, उन्होंने एक दशमलव सात चार लाख करोड़ की एक पैकेज की घोषणा की थी। उसके बाद हमने देखा कि गरीबों को राशन मुहैया कराया जा सके। सरकार के पास राशन की कोई कमी नहीं है। हमारा बफर स्टॉक एफसीआई में जितना होना चाहिए उससे तीन गुना चावल और दाल और दूसरे जो जीन्स है हमारे पास पड़े हुए हैं। हमने देखा कि पूरे 40-50 दिनों तक जिन लोगों के पास में बीपीएल कार्ड या राशन कार्ड है उन लोगों को तो राशन मिला, ऐसी बात नहीं है। जनधन खाते में पैसे भी गए हैं, पर जिन लोगों का जनधन अकाउंट नहीं है, जिन लोग जो लोग प्रवास कर रहे हैं अपनी ज़मीन से दूर कहीं दूसरे राज्य में, जिनके पास कोई राशन कार्ड नहीं है या कोई बीपीएल कार्ड नहीं है, उन लोगों को परेशानियां आई है, इसमें कहीं दो राय नहीं है। और इस तरह की परेशानियां सरकार जितनी जल्दी हो सके इनको दूर कर ले तो ठीक रहेगा। इस दिशा में देर से एक कदम सरकार ने लिया है कि जो माइग्रेंट LABOUR जहाँ का है उसे वहाँ पहुँचा दिया जाए रेल के द्वारा। ये निर्णय देखा जाए तो बहुत देर से लिया हुआ निर्णय है, सरकार को बहुत पहले निर्णय ले लेना चाहिए था। कई बार क्या होता है कि सरकार की केवल नीयत साफ होने से नहीं होता है, इम्प्लीमेंटेशन आते आते चीज़ें अपना स्वरूप बदल लेती है। दो छोटे छोटे उदाहरण देना चाहूँगा इसी सरकार के। डिमोनेटाइजेशन सरकार ने किया, मैं आर्थिक आर्थिक उदाहरण देना चाहूँगा।
जी।
डिमोनेटाइजेशन सरकार ने किया, नीयत अच्छी थी कि काला धन आएगा, पर जितना पैसा सिस्टम में था उतना सारा का सारा पैसा वापस आ गया बैंकों में। डिमोनेटाइजेशन का जो मूल उद्देश्य था वो असफल हो गया। परोक्ष रूप से सरकार कह सकती है कि जो स्लीपर कंपनियां थी और थी वो सारी बंद हो गई, पर जितना पैसा रिजर्व बैंक ने सिस्टम में झोंक रखा था वो सारा बैंक में आ गया। काला धन जिनके पास था, चाहे उन्होंने कुछ कमीशन देकर या कुछ और किसी तरीके से घपलेबाजी कर कर सिस्टम में ले आए। जीएसटी सरकार लेकर आई, एक बहुत बड़ी योजना थी, विश्व में टैक्स रिजीम में रिफॉर्म्स की इससे बड़ी योजना की कोई नज़ीर नहीं है। ये कहा गया था कि मल्टीपल टैक्सेज है, इसलिए स्टेट्स में चीज़ कारोबार में दिक्कत होती है, एक यूनिफॉर्म टैक्स प्रणाली होनी चाहिए। बहुत गाजे बाजे के साथ में जीएसटी आया और जीएसटी आने के बाद क्या उसका असर हुआ, हम देखते हैं कि एक ऐसी रिजीम जिसमें कि दो ढाई तीन साल जीएसटी को आए हुए होंगे, उसमें हज़ार से ज़्यादा परिवर्तन हो चुके हैं। रोज़ सरकार एक नया कानून, नया नियम लाती है कंप्लायंस को लेके, फिर उसमें देखती है परेशानी हो रही है, उसको ठीक करना पड़ता है। जीएसटी का भी हम कह सकते हैं कि जीएसटी से जो हमें मिलना चाहिए था, मैंने पहले भी कहा था कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस तो ठीक है, पहले कंपनियों को भारत में कोई भी रोजगार लगाने में, कोई भी उद्योग खड़ा करने में बाहर की कंपनियां इसलिए नहीं आती थी कि यहाँ लाल फीता शाही है, रेड टेपिज्म है। सरकार ने बाकायदा एक डिपार्टमेंट ही बना दिया ease of doing business, single window में उनको परमिशन मिल जाता है। भाई परमिशन तो मिल गया, उन्होंने उद्योग भी खड़ा कर लिया, पर उद्योग को चलाने के लिए इस देश के टैक्स ढांचे के साथ में तारतम्य बिठाने में लोगों को इतनी परेशानी आती है कि वो भारत की ओर रुख नहीं करना चाहते हैं। तो कहीं अभी जो सरकार ने कहा कि अब कोविड के पहले एक था, अब एक नया दौर है, अपने नए दौर में जा रहे हैं। इस समस्या को, ये जो कोविड की जो महामारी के चलते जो परेशानी आई है, इसे हम एक अवसर के रूप में बुनाएंगे। तो अवसर के रूप में तभी हम बुना पाएंगे जब हम जो भी हमारी योजनाएं हैं, चाहे वो किसानों के लिए हो, चाहे वो एमएसएमई सेक्टर के लिए हो, चाहे वो मजदूरों के लिए हो, चाहे वो हेल्थ सेक्टर के लिए हो, चाहे वो सर्विस सेक्टर के लिए हो, इन सब के कंप्लाइंस में कहीं कोई प्रॉब्लम्स ना आए। क्योंकि हमारे यहाँ पॉलिसी पैरालिसिस नहीं है, हमारे यहाँ एग्जीक्यूशन पैरालिसिस है।
जी।
एग्जीक्यूशन पैरालिसिस से अगर हम लोग निकल जाएंगे, हमारा जो ऑफिशियल डम है उसको अगर हम टाइट कर देंगे तो फिर कोई परेशानी आने की बात नहीं है। सरकार की नीयत के ऊपर मैं कतई संदेह नहीं कर रहा हूँ, किंतु शंका होती है इम्प्लीमेंटेशन को लेकर, क्योंकि पिछले छः सालों में पिछले छः सालों में इम्प्लीमेंटेशन के स्टेज पर सरकार अपने ऑफिशियल डम को अभी तक कस नहीं पाई है और बड़ी बड़ी उसकी योजनाएं भी धराशायी हो गई है, ऐसा हमने देखा है।
जी हाँ, बिल्कुल शंका जी
आपका ASSAM में तो देखा ही है, जो किसी का जो पैसा आया, जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो सैंक्शन है, आप देखा ही है, तीन चार रोज से सब देख रहे हैं जे एक का पैसा दूसरा ले रहा है, दूसरा का पैसा तीसरा ले रहा है, एक एक आदमी कोई फर्जी नाम लेके रह रहा है।
जी हाँ
तो
भारतीय जनता पार्टी के लोग ऐसे सामने आए हैं जो अपने रिश्तेदारों को और अपने अपने
हाँ रिश्तेदार को
जी हाँ, प्रधान
लोगों को पैसा उन्होंने दिलवाया
पैसा भेजा।
प्रधानमंत्री किसान किसान सम्मान निधि
तो इस टाइप का इस हाँ
सम्मान निधि का,
योजना में तो अभी इंक्वायरी भी देना पड़ा है ASSAM सरकार को।
इस टाइप का अगर होगा, इस टाइप का होगा तब क्या कैसे
इस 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 पर
तब तो
होगा?
चर्चा करेंगे। विजय विजय जी, कल रात
बंटाधार होगा और क्या होगा।
गवर्नमेंट जो डिक्लेयर करेगा वो तो अपना BJP वाला बांट लेगा।
को कल रात को प्रधानमंत्री ने जो घोषणा आर्थिक पैकेज की घोषणा की, उन्होंने ये कहा था कि निर्मला सीतारमन आज से आज से उस पर विस्तार से जानकारी देंगी। लेकिन जब हम प्रेस कॉन्फ्रेंस इस कार्यक्रम को शुरू करने से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रहे थे तो और जो हमने खबर ली है, उनके प्रेस कॉन्फ्रेंस में इतनी जटिलताएं थी, टेक्निकल शब्द थे कि आ, हम पत्रकार भी को भी समझने में काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी और आम जनता के लिए तो मुश्किल भरा है ही। जिस तरह से उद्योग को लगाने और उसको चलाने के लिए टैक्स टैक्स के जो दायरे हैं उसको सरल करने की प्रक्रिया है, वैसे ही क्या जो आ, सरकारी घोषणा है उसको पहले सरल तरीके से तो किया जा सकता है कि आम लोग, हर कोई जो टीवी देख रहा है या पेपर पढ़ रहा है उसको समझ समझ में आए।
देखिए ऐसा है रंजीत जी, ये जो इकोनॉमी का सब्जेक्ट है सबके समझ में एक नंबर एक तो सबके समझ में आती नहीं है, और दूसरी क्या है कि ये जो नहीं आसान भाषा में समझाए इसलिए जैसे कुछ
नहीं, इकोनॉमी को भी आसान भाषा में समझाया जा सकता है।
मैडम का आता है तो।
देखिए नहीं नहीं देखिए ऐसा है कि आप लोग आलोचना से थोड़ा सा निकल जाइए ऊपर, क्योंकि ये देश की बात है और देश आत्मनिर्भर होने जा रहा है, ये देश हमारा जो देश है आत्मनिर्भर होना जा रहा है और आत्मकेंद्रित नहीं हो रहा है।
जी हाँ, हम देश की बात कर रहे हैं और देश एक महामारी से गुजर रहा है। अब वक्त है कि सबको मिल के ही चलना है, लेकिन जब कब मिल के चल पाएंगे जब चीजें सब आसानी से समझ में आएगी।
हाँ तो मैं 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 उसी बात पे आपको आ रहा हूँ कि देखिए ये हमारा देश आत्मनिर्भर की दिशा में आगे बढ़ रहा है और आत्मकेंद्रित की बात नहीं कर रही है। इसलिए वसुधैव कुटुंबकम हमारा जो है ये जो दर्शन है, सर्वे भवन्ति सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः, या दर्शन से हम आगे बढ़ेंगे। अब मैं आता हूँ उस विषय पे कि आज सरकार की नीयत की बात कर रहे हैं कि नीयत ठीक है, जैसा प्रमोद जी भी ने कहा, उन्होंने डिमोनेटाइजेशन की बात की, जीएसटी की बात की। आप ये खुद देखिए कि पहले डिमोनेटाइजेशन के पहले और डिमोनेटाइजेशन के बाद, जीएसटी के पहले और जीएसटी के बाद रिफॉर्म्स आए हैं। आज एक लाख करोड़ रुपया जो है रेवेन्यू हम टैक्स, जो कि सेल्स टैक्स जिसको हम कहते हैं, इनडायरेक्ट टैक्स में आज तक कभी भी कलेक्शंस नहीं हुआ था। ये जीएसटी आने के कारण ही हमारा जो है टैक्स जो है इतना क्वांटम में बढ़ा। दूसरी बात, पहले कितने लोग इनकम टैक्स पे ही थे और आज कितने दिन इनकम टैक्स पे ही हैं। तो ये जब जब डिमोनेटाइजेशन हुआ तो क्या है कि जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है, डिजिटल हाईवे की बात हम कर रहे थे, डिजिटल रोड मैप की कहते तो उसके अंदर में सुधार हुआ है। लेकिन हम रोम को एक दिन में रोम नहीं बनता, Rome was not built in one day. ये प्रोसेस चल रहा है। ये बात सही है कि ये धीरे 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 थोड़ा समय लगता है, क्योंकि इकोनॉमिक इस तरह से इकोनॉमिक इकोनॉमिकल रिफॉर्म्स एक दिन या एक घंटे या दो महीने या दस महीने या साल दो साल में भी नहीं होते हैं, ये इसमें समय लगता है। और उसके लिए प्रधानमंत्री जी ने जब वो अपना जब उन्होंने भाषण रखा था तो देखिए, ये मैं दोबारा इस बात को दोहरा रहा हूँ क्योंकि दोहराना पड़ रहा है, क्योंकि पांच पिलर जो उन्होंने बताया, उन्होंने सिस्टम की तरफ एक इंडिकेशन किया है। तो ये सभी समझदार हमारे यहाँ जो जो, जो भी पैनल बैठे हुए हैं वो सभी समझदार लोग हैं कि इशारा किधर है। नियत की बात प्रमोद जी ने कही, हमारा नियत ठीक है तो हमारा कार्यान्वयन भी ठीक होगा। सवाल है कि सबका सहयोग चाहिए। अगर आज नहीं, एक मिनट, मैंने मेरे को बोलने दीजिए, मेरे को बोलने दीजिए।
गुप्ता साहब एक आपका बात का ऊपर ही बोलेगा।
आज आज आपने आपने बीच में कहा था कि भाई ये भ्रष्टाचार, हम जब कह रहे हैं कि भाई भ्रष्टाचार मुक्त हम जो है एक समाज देना चाहते हैं, तो जो लोग भ्रष्टाचारी हैं उनको तो हमारा पकड़ना पड़ेगा, उनको तकलीफ भी होगी और हम उनको पकड़ रहे हैं।
उनको थोड़ी तकलीफ थोड़ी तकलीफ हो रही है।
और हम जब पकड़ रहे हैं, हम इंक्वायरी दे रहे हैं, तो किसके खिलाफ दे रहे हैं? किसी दल के विरुद्ध नहीं दे रहे हैं, किसी व्यक्ति के विरुद्ध नहीं, जो भ्रष्टाचारी है उनके विरुद्ध दे रहे हैं। तो शुरू हो चुका है, आज जो लोगों ने किया उनके खिलाफ में एक्शन हो रहा है। तो ये क्या है? ये तो एक अच्छी चीज़ है और इसका स्वागत करना चाहिए। और ऐसा न हो, ऐसा न हो, सिस्टम में सुधार हो, ब्यूरोक्रेसी में सुधार हो, लाल फीताशाही नहीं रहे। और जो कुछ हम कहते हैं कि भाई कागज़ और कलम में ही है, धरातल पे आया है। जैसा कि प्रमोद जी ने कहा कि राशन वाली बात की जिसके पास में राशन कार्ड है उसको तो हमने देखा, लेकिन जिसके पास राशन कार्ड नहीं उसको नहीं देखा। उनके ज्ञातार्थ में बता देना चाहता हूं कि मैं एक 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 पूरी एक कंस्टिट्यूएंसी में जाकर के मैं खुद ही एक एक कंस्टिट्यूएंसी में चार चार पाँच पाँच जगह पाँच पाँच किलो चावल एक एक परिवार को, एक एक व्यक्ति पांच आदमी है, उनका नाम लिखा हुआ लिस्ट हमारे पास में, अगर होता तो मैं आपको दिखाता। तीस तीस किलो चावल, पच्चीस पच्चीस किलो चावल लाइन में लग करके चार सौ पाँच सौ आदमी को एक दिन दो दिन में, तो मैं अकेला व्यक्ति ही आज छः दिन से डेली पाँच सौ छः सौ लोगों को दे रहा हूँ। तो ऐसे हमारे बहुत से कार्यकर्ता जो हैं और सरकार के भी जो लोग हैं तो सभी लोग कर रहे हैं। ये ये है कि मान एक दिन में हम सब कुछ कर नहीं सकते हैं, क्योंकि देखिए भारत बहुत बड़ा देश है और इतना बड़ा देश है, छोटे देशों में जीएसटी लाया तुरंत इम्प्लीमेंट कर दिया। इतना बड़ा देश है, इतने बड़े स्टेट हैं और जो फेडरलिज्म है तो हमको स्टेट को भी देखना पड़ता है कहीं ना कहीं। तो मैं ये कह सकता हूँ दावे के साथ कि अगर नियत में कहीं खोट नहीं है तो हमारे ऊपर विश्वास रखें हमारी सरकार के ऊपर।
नहीं गुप्ता जी, दो प्रश्न आपसे करना चाहूँगा मैं।
गुप्ता साहब, हम हम पहले आपका नहीं
न मैं आपके सारे प्रश्नों का दूँगा। मैं आप लोगों से एक अपील करना चाहूँगा कि इस ये
जी बोले
आपका एक
सरकार, इस
जी
प्रश्न कर रहा है आपका ऊपर।
सरकार के प्रति आपकी विश्वास और श्रद्धा अगर कायम रहेगी तो ये सरकार कुछ करके दिखाने में समर्थ
नहीं,
जी विजय
होगी।
देखिए
सरकार के
गुप्ता विजय
देखिए गुप्ता साहब एक
प्रति तो श्रद्धा है, पर
VIJAY GUPTA जी के सवाल।
मिनट एक एक
पर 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 पर
जी
क्वेश्चन एक क्वेश्चन हम कर रहे हैं उनका ऊपर सुनिए ना।
एक एक मिनट, आपने कहा कि एक लाख करोड़ रुपया का जीएसटी से कलेक्शन होता है, ये बात बहुत सुंदर है, सुनने में भी अच्छी लगती है।
हाँ ये बात हम भी पूछ रहे हैं।
पर आप मुझे ये बताइए, आप स्वयं एक व्यवसायी है, कई व्यवसायी संगठनों से आप जुड़े हुए हैं, जीएसटी कंप्लायंस में छोटे व्यापारियों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, पहली बात। दूसरा प्रश्न है कि आपने कहा रिफॉर्म्स जारी है, रिफॉर्म्स जारी नहीं है, रिफॉर्म्स तो जीएसटी की रिजीम आ गई है, उसके बाद उसके इम्प्लीमेंटेशन में रोज़ नए नियम आ रहे हैं। आज एक नियम आया, कल उसको बदल दिया गया, कल फिर नए नियम आया, फिर उसको बदल दिया गया। व्यापारियों में, खासकर छोटे व्यापारियों में बड़े भ्रम की स्थिति बन गई है। इतनी भ्रम की स्थिति बन गई है कि उसका एक हवा खड़ा हो गया है। लोग इस जीएसटी के कारण छोटे
मैं इसका उत्तर दूं?
कल कल शायद कल शायद जब कल
व्यापार से दूर भागना चाहते हैं,
मैं
शायद जब वित्त
दूर भाग रहे हैं।
मैं इसका उत्तर दूं?
मंत्री निर्मला सीतारमन प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी तो निश्चित तौर पर छोटे व्यापारी और लघु व्यापारियों के लिए भी शायद कुछ घोषणा करेंगी।
नहीं नहीं, मैं जीएसटी की बात कर रहा हूँ, घोषणा अलग चीज़ है,
नहीं आज कर दिया कर दिया कर दिया।
जी वो
घोषणा
नहीं, मैं मैं इनकी बात का
अलग हाँ
अलग विषय है, घोषणा अलग विषय है।
उत्तर दे रहा हूं। इनके
उसको उस पर भी हम करेंगे, लेकिन हमारे साथ सुभा सुभानंद जी जुड़े हुए हैं, मुख्य जनसंपर्क अधिकारी है NFRAILWAY के।
हम एक क्वेश्चन करेगा एक एक मिनट एक क्वेश्चन हम गुप्ता साहब का करेगा गुप्ता
जिर जिर जिरी जिरीबाम जी हाँ जी बिल्कुल
बिल्कुल
साहब का ऊपर।
कीजिएगा, मैं हमारा ब्यूरो चीफ
नहीं
स्वागत है
भी रुका
नहीं गुप्ता साहब
आपका,
हुआ है, बिल्कुल आप कीजिएगा। हम पहले चूंकि हम दो विषयों को लेकर चल रहे हैं, एक तो रेल रेल के रेल का आगमन हो गया है और इस वक्त
नहीं नहीं एक एक जस्ट गुप्ता साहब जो बात बोला उनका ऊपर ही हम एक बात करना चाहता है।
जी हाँ पहले हम पहले हम उनसे जुड़ लेते हैं, उनको विदा दे देते हैं।
गुप्ता साहब अच्छा।
सुभानंद चंदा जी, जिरीबाम रेल पहुंच चुकी है।
जी।
जिरीबाम जिरीबाम से फिर इम्फाल तक की अभी तक व्यवस्था नहीं है रेलवे रेलवे कनेक्शन की, तो इसीलिए वहाँ से बसें बसें आई हैं और बस आकर वहाँ से 50-60 बसें आई थी, वहाँ पे अपने पैसेंजर को लेके गई है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जी बिल्कुल, ये स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से सारा अरेंजमेंट किया गया है।
आ, जी
जितने भी लोग आए हैं उनका मेडिकल स्क्रीनिंग वगैरह करके जो भी नेसेसरी होगा, होम क्वारंटाइन हो या इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन हो, ये जी।
जी हाँ, और जिरीबाम से जब बसें लौटी और इस वक्त जिरी जिरीबाम के अलावा मणिपुर में जो लोग लौट रहे हैं उनकी मनस्थिति कैसी है, किस तरह की व्यवस्था वहाँ पे की जा रही है, इस पर हम थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। हमारे साथ मणिपुर के ब्यूरो चीफ शरद चंद्र जुड़ चुके हैं। शरद, जिरीबाम में पह, पहली ट्रेन पहुंची मणिपुर के लिए और उसके बाद लोग अपने अपने घरों के लिए गए या उन्हें क्वारंटीन सेंटर में रखा जा रहा है, क्या जानकारी है आपके पास?
रंजित, ये आज करीब करीब बारह बजकर पंद्रह मिनट पर ये जिरीबाम रेलवे स्टेशन पर जो चेन्नई से जो 11 तारीख को जब चलना शुरू की गई वो वो आज बारह बजकर पंद्रह मिनट पर वो जिरीबाम पहुँच चुके हैं। पहुँचने के बाद सभी यात्रियों की थर्मल स्कैनिंग स्क्रीनिंग वगैरह हुआ। उसके बाद उनको सबसे पहले तो खाना मुहैया कराया गया। खाना देने के बाद उनको करीब करीब ढाई तीन बजे दोपहर को वहाँ से जिरीबाम से फिर इम्फाल की तरफ आ रहा है। ये अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के रहने वाला है, कुछ उखरुल का है तो कुछ चुराचांदपुर का है या कुछ सेनापति का है, कुछ अलग अलग डिस्ट्रिक्ट जो मणिपुर के अंदर जो स्टेट जो है उसी का है। सबसे पहले तो ये बस करीब करीब 50 की बसें माना जा रही है और ये बस वहाँ से ये डायरेक्ट आ करके इम्फाल की खुमन लंपाक में जो IBST inter state bus terminus जो है वो सबसे पहले वहाँ पर पहुँचेंगे। उसके बाद जो वो वो अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट के रहने वाला है उस हिसाब से उनको वहाँ से फिर रवाना किया जाएगा। और आप देख सकते हैं मेरे दाहिने तरफ, मैं यहाँ पर इसलिए खड़ा हूँ कि ताकि हम दर्शकों को दिखा सके कि ये मणिपुर कॉलेज है। अभी स्कूल कॉलेज वगैरह बंद है तो ये कॉलेज भी बंद है, लेकिन यहाँ पर बाकायदा ये एक क्वारंटाइन एक सेंटर खोला गया है। ये कम्युनिटी लेवल क्वारंटाइन है। जिस तरह की इस तरह की कम्युनिटी लेवल की क्वारंटाइन जो है मणिपुर की हर डिस्ट्रिक्ट में फैला हुआ है और सरकार ने ये सब जो बाहर फंसे लोग जो है वो मणिपुर लाने से पहले ही ये क्वारंटाइन सेंटर पूरे के पूरे उनने अपने अपने सुरक्षित उसमें ले लिया, अपने अपने अंदर ले लिया गया। और सभी जो केंद्र की मणिपुर में 60 कंस्टिट्यूएंसी है, सभी सात एमएलए को जिम्मा सौंप दिया गया ये सब क्वारंटाइन चलाने के लिए। बाकायदा लोकल की जो सपोर्ट जो है उसमें मिल रही है। क्वारंटाइन मैनेजमेंट कमेटी COVID19 की ये हर डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ है और उसी का रेख देख में ये क्वारंटाइन कम्युनिटी लेवल की क्वारंटाइन जो है रंजित चल रही है।
जी हाँ, जी हाँ, शरद शरद ये जानकारी आप हमें पहले भी दे चुके थे कि वहाँ के 60 एमएलए को काम पे लगाया गया है, वो लोग सरकार के साथ सहयोग कर रही है। कोरोना वायरस ने कई चरित्रों को उजागर किया है, कैरेक्टर को सामने लाया है। मैं आपसे एक छोटे सा सवाल करना चाहता हूं क्योंकि समय की कमी है हमारे पास। जिरीबाम टू इम्फाल रोड की व्यवस्था क्या है? क्योंकि जो दिख रही है उससे तो लगता नहीं कि वहाँ से सड़क व्यवस्था बहुत अच्छी है।
रंजित रंजित पहले की मुकाबले में ये इम्फाल जिरीबाम रोड जो है काफ़ी सुधर चुका है, काफ़ी सुधार ले लिया गया, कंस्ट्रक्शन वगैरह अच्छे से चल रहे थे। हाँ, हालांकि ये अभी बारिश की समय है तो आ, कई जगहों पर दिक्कतों की सामना करना पड़ता है, लेकिन ऐसा कोई लैंडस्लाइड होने की या कोई भी सड़क जो है खराब होने की अभी खबर नहीं है। ये आज दोपहर को करीब करीब तीन बजे वहाँ से अगर चलता है तो ये कम से कम यूँ मानिए कि इम्फाल जिरीबाम जो है ये 200 किलोमीटर से ज़्यादा है। ये जा करके जो बसें जो वहाँ से निकली है पचास के करीब जो बस जो है इम्फाल की ISBT inter state bus terminus में कल सवेरे जाकर के पहुंचने की उम्मीद है। रंजीत।
बहुत बहुत धन्यवाद शरद इन जानकार इन जानकारियों को साझा करने के लिए, आ, हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो शरद चंद्र बता रहे थे जिरीबाम से अब बसों के जरिए उनको ले जाया गया है।
जी जी बिल्कुल।
आ, मैं आ, समय की कमी है, आपसे एक सवाल कर लेता हूँ।
बिल्कुल।
जिरीबाम टू इम्फाल, क्योंकि नॉर्थ ईस्टर्न के कैपिटल को जोड़ने की एक योजना बनाई जा रही है, तो ये रेलवे ट्रैक वहाँ तक पहुँचने में कितना समय लगेगा, कब तक बन जाने की?
जी। देखिए ये काम जो है फुल स्विंग में है, काम चल रहा है, काफ़ी एडवांस स्टेज पे है और हम लोग आशा करते हैं कि आ, मतलब पहले जो टारगेट था 2022 तक जो है पहुंच जाने का था, मार्च तक। अभी क्योंकि लॉकडाउन के चलते थोड़ा सा डिले हुआ है, फिर भी हम उम्मीद करते हैं कि आगे जो है और थोड़ा सा एफर्ट लगा के हम लोग स्टिक कर पाएंगे इसको।
इसको जल्द जल्द से जल्द कर दिया जाएगा।
जी, 2022 मार्च तक का जो है टारगेट है इसका।
जी जी हाँ, मार्च 2022 तक का बात कर रहे हैं और अच्छा काम किया जा रहा है।
जी।
और ASSAM से हाफलोंग हाफलोंग का जो रूट है उसमें भी कुछ काम चल रहा है, इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन आज समय की बहुत कमी है।
जी।
हमारे साथ मानस प्रतिम जुड़े हुए हैं बेंगलोर से। मानस, कब तक आना चाहेंगे आप? क्या प्रयास शुरू कर दिया है
हाँ, हम लोग प्रयास शुरू कर दिया है, ट्रेन का टिकट भी करके रखा है पचास महीने के।
और आने के बाद क्या फिर वापस लौटेंगे आप?
हाँ ज़रूर।
जी हाँ, चलिए, आप स्विमिंग स्विमिंग कोच है और आप चाहते हैं कि सब कुछ ठीक हो जाए तो आप फिर वापस लौटे और नए नए स्विमरों को तैयार करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद मानस हमारे साथ जुड़ने के लिए। आपका कुछ सवाल था, समय की कमी है।
अच्छा गुप्ता साहब, आप आप बोला जे बहुत अच्छा कलेक्शन हुआ आपका जीएसटी से और टैक्स कलेक्शन भी बहुत बढ़ गया, तो इतना बढ़ने का बाद हमारा इकोनॉमी पहले से ही तो वेंटिलेशन में चला गया था।
जी हाँ,
जीडीपी 11 परसेंट से अभी ढाई परसेंट में आ गया पहले COVID19 का पहले। तो ऐसा स्थिति क्यों हुआ?
नहीं नहीं, आपके साथ गलत इन्फॉर्मेशन है, ढाई परसेंट।
अगर कलेक्शन आपका अच्छा हुआ तो तो इकोनॉमी बूम होना चाहिए।
सुनिए सुनिए, ये ग्लोबल इकोनॉमी आप देख रहे हैं तो पूरे विश्व के, नहीं मेरी बात सुनिए, इकोनॉमी ऐसा है आजकल, नहीं नहीं मे, मेरी मेरी बात आप सुनिए, जो आप कह रहे हैं कि हमारी इकोनॉमी ध्वस्त हो चुकी थी, अरे अरे भाई साहब, मेरी इकोनॉमी ध्वस्त नहीं हुई थी, आपको रिसेशन देखने को मिला।
नहीं, ग्लोबल छोड़िए, हमारा भारत का इकोनॉमी बोलिए ना, ग्लोबल इकोनॉमी ठीक है, बहुत अच्छा ही था। अभी पेट्रोल डीजल का प्राइस भी बहुत गिर गया, बहुत गिर गया। ग्लोबल बोलेगा तो पेट्रोल पेट्रोल डीजल का प्राइस भी आपको बोलना पड़ेगा।
सुनिए, आपको ग्रोथ के रेट में कम मिला।
जे जो CONGRESS का टाइम में 110 डॉलर था तो अभी अभी ठीक है, अब दीजिए इसमें
अरे भाई आप बोलते रहेंगे तो हमका क्या सुनेंगे, आपने प्रश्न का उत्तर देने दीजिए फिर। आप, आप आपने कहा कि इतना पैसा कलेक्शन हुआ कि इकोनॉमी ध्वस्त होगी, हमारी इकोनॉमी ध्वस्त नहीं हुई थी। रेट ऑफ ग्रोथ, जो ग्रोथ रेट था वो पहले सात परसेंट था, वो कम करके पाँच साढ़े पाँच पे आया था। सवाल यह कि जब पूरे विश्व के अंदर में, पूरे विश्व के अंदर में जब रिसेशन है तो स्वाभाविक रूप से ग्लोबल रिसेशन होने से इंडियन इकोनॉमी पे भी उसका रिसेशन का प्रभाव देखा गया।
साढ़े पाँच।
लेकिन ये आप जो कह रहे हैं कि इकोनॉमी ध्वस्त हो गई थी, तो हमारी इकोनॉमी ध्वस्त नहीं हुई थी। इसका जो है एग्जाम्पल जो है आज आप खुद ही देख रहे हैं कि COVID19 में किस तरीके से हम लोगों ने किया। आज राशन जो है खाने के लिए हमने राशन फ्री मुहैया कराया लोगों को, कोई भी एक आदमी सात हजार इकहत्तर हजार सात सौ अड़तीस, सुनिए, इकहत्तर हजार सात सौ अड़तीस मैट्रिक टन दाल, वो धरती और आकाश नहीं खाया, सबको पहुंचा है।
वो तो वो तो CONGRESS ही तो स्टार्ट किया, जो खाद्य सबका खाद्य पहुंचना चाहिए, ये तो CONGRESS गवर्नमेंट ही करके गया था।
लेकिन आप लोगों को क्या है कि आलोचना करने का आपका स्वभाव बन गया है और आप चाहते हैं कि आलोचना के माध्यम से हम सरकार पा जाए तो नहीं हो सकता है। हमारी सरकार और हमारी इकोनॉमी बहुत अच्छे कंडीशंस में है और आने वाले समय में वो आपको प्रत्यक्ष उसका उदाहरण मिलेगा।
तो पेट्रोल पेट्रोल डीजल का प्राइस क्यों बढ़ाया इस
जी हाँ बिल्कुल। प्रमोद जी, प्रमोद जी आखिरी कमेंट,
वो, वो
टाइम में?
आखिरी आखिरी सवाल,
बढ़ा, बढ़ा।
इस टाइम में क्यों बढ़ाया?
आखिरी कमेंट मैं लेना चाहता हूँ, तीस सेकंड है हमारे पास। आ,
एमएसएमई के लिए तो आज वित्त मंत्री साहिबा ने बात की है।
जी हाँ, ये ये जी हाँ, एमएसएमई के लिए तो कुछ घोषणाएं की गई है।
मैं चाहता हूँ कि
आ, मैं मैं सवाल कर रहा हूँ, अमेरिका या जो विकसित देश है वहाँ पे हर नागरिक का डाटा सरकार के पास होती है। क्या ये सही समय नहीं है कि सरकार के पास हर नागरिक का ऐसा डाटा हो, आ, वो चाहे अपने स्टेट में रहे या दूसरे स्टेट में रहे, सरकारी योजनाओं की बात कहें या दूसरे प्रकार की सुविधाओं को उपलब्ध कराने की बात हो, उस तक पहुंच सके? क्या ऐसा वक्त नहीं आ गया है अभी?
नहीं, वक्त तो ऐसा पहले से ही था, पर अपने यहाँ एक समस्या है। पहले भी एनआरसी के नाम से हो या फिर नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर के नाम से हो, जब भी डाटा कलेक्शन की बात आती है तो यहाँ हमारे यहाँ पर जो पक्ष, सत्ता पक्ष और विरोधियों के बीच में एक जंग सी छिड़ जाती है, दो खेमे बन जाते हैं। उसको डाटा कलेक्शन सरकार कर रही है, डिजिटलाइज करने के लिए कर रही है कि पता तो चले कि देश का कौन सा नागरिक कहाँ है, किस अवस्था में है। उसके ऊपर राजनीति शुरू हो जाती है, जैसा कि कोविड के पहले हमने देखा कि देश में चल रही थी। इस राजनीति को दूर करने के लिए सही समय तो यह है, पर इसके लिए ज़रूरी है कि हमारे जो सियासतदान लोग हैं, चाहे विजय जी हो चाहे मजुमदार दा हो, ये लोग राजनीति से ऊपर उठें, सही मंशा के साथ में कि लोगों को लाभ पहुंचाना है, चीज़ों को डिजिटलाइज करना है, उसके पीछे कोई दूसरा एजेंडा ना हो। अगर वो करेंगे तो ये हो सकता है।
चंदा जी, आखिरी आखिरी कमेंट, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि सरकार, क्योंकि डिजिटल इंडिया की बात करते हैं तो एक, एक व्यवस्था कर दी जाए कि सबका डाटा सबके सरकार के पास हो?
जी बिल्कुल होना चाहिए, मैं इससे सहमत हूँ कि सरकार के पास एक डाटाबेस होना चाहिए कि कितने हमारे पास लोग हैं, कितने लोग किसकी किन लोगों का क्या इकोनॉमिक स्टेटस है, किन को जो है लाभ मिलना चाहिए सारे स्कीम्स का, ये डाटा बिल्कुल होना चाहिए।
जी हाँ, डाटा बिल्कुल होना चाहिए और सरकार ने काफ़ी योजनाएं पहले भी बनाई थी, आगे भी बनती रहेगी। और प्रधानमंत्री ने कहा है कि कोविड के साथ हमें सहवास करना होगा, कोविड के साथ जीना सीखना होगा और देश की प्रगति में हर एक की भागीदारी होगी, हर एक को इसमें कंट्रीब्यूशन करना होगा। लेकिन सरकार के पास अगर अपने ही नागरिकों का पूरी तरह से डाटा उपलब्ध नहीं होगा तो योजनाएं तो बन जाएंगी, उसके क्रियान्वयन में हमेशा समस्याएं आएंगी ही। और इस, इस, इस मुद्दे पर सरकार को बिल्कुल ध्यान देना होगा और अपने नागरिकों की सुरक्षा के लिए, अपने नागरिकों की मदद के लिए और नागरिकों से सहयोग के लिए सरकार को एक व्यवस्थित, व्यवस्थित सिस्टम बनाना होगा। मुद्दा में इतना ही, धन्यवाद।